जब जब स्रीकिष्ण का नाम लिया गया है ऐसा कभी नहीं हुआ कि राधा जी का नाम ना लिया गया हो। जिसके बारे में हमें से ज़्यादा दर लोगों को कुछ नहीं पता होगा। से कई ज़्यादा प्यार क्रिष्ण उन्हें करते थे। राधा क्रिष्ण से उम्र में पांच वर्ष बड़ी थी। लेकिन फिर भी इस वात का फर्क ना क्रिष्ण को बढ़ा और नाहीं राधा को। राधा वर्ष बड़ावन से कुछ ही दूरी पर रैपली नमक गाउं बरहती थी। लेकिन रोजाना क्रिष्ण की मदुरवाज़ी के आवास से वो किची जली आती थी। क्रिष्ण का जीवन भी साधारण नहीं था। धीरे धीरे वैस समय निकट आ रहा था। जग क्रिष्ण को वर्णदावन छोड़कर मधुरा जाना था। क्रिष्ण की दुष्ण मामा कंस का अत्याचार चरम सीमा पर पहुँच जोगा था। और एक दिन कंस ने उन्हें और उनके भ्राता बड़नाम को मधुरा आमध्रित किया। और इसी बास से वर्णदावन नगरी में सभी के भीतर एक डर बैदा हो गया। वर्णदावन में मानों जैसे मातन सचा गया था। माय यशुथा तो परिशान थी क्योंकि उनका देल का टकुड़ा उनसे दूर जा रहा था। लिकन क्रिश्न की गोपिया भी कुछ कम उदास नहीं थी। दोनों को लेने के लिए कंसको द्वारा रत बीजा क्या। जिसके आते ही सभीन उस रत के आसपास घेरा बना लिया। यह सूच कर कि क्रिश्न को नहीं जाने देंगे। उधर कृष्ण को राथा की जिंता सतान लगी थी और वी सूचने लगे थी कि जानी से पहले एक बार राथा से मिले मौका पाती वे चिपकर वहाँ से निकर गए और फिर उन्हें राथा मिली जैसे देखते ही वे कुछ कहना सके राधा कृष्ण के इस मिलन की कहानी बहुत अध्वोथक दोनों ना तो कुछ बोल रहे थी और ना कुछ महसूस कर रहे थी बस चुप थे राधा कृष्ण को ना के बल जानती थी बलकि उनके मन और उनके दिमाग को भी समझती थी क्रिष्ण के मन में क्या चल रहा है वे पहले से ही भाप लेती थी इसलिए शायद उन दोनों को उस समय कुछ बोलने के आविश्रक्ता नहीं पड़ी और आखर राथा को अर्विदा कहकर क्रिष्ण लोट आए और आकर गोपियों को भी समझाया और अनुमती लेने के बाद वहां से चले गए और विरंदावन क्रिष्ण के बिना सूना हो गया ना कोई चहल पहल थी और ना ही क्रिष्ण के लीलाओं की कोई चलक बस सभी क्रिष्ण के जाने के घम में रूब थे परंतु दूसरी और राधा को इस बात का कोई फर्थ नहीं पढ़ा था क्रिष्ण कभी उनसे अलग हुए ही नहीं थे शारेरी ग्रूप से जुदाई मिला उनके लिए कोई महतु नहीं रखता था यदे को जो महतुपूर था तो राधा क्रिष्ण का भावनात्मक रूप से हमेशा जुड़ा रहना क्रिष्ण के जाने के बाद राधा पूरे दिन उनहीं के बारे में सोचती रहती और ऐसे ही लंबा अर्च साबीत गया लेकिन आगे वाले समय में राधा की जिन्दकी क्या मोड लेने वाली थी उन्हें इसका अंदाजा भी नहीं था जो हर लड़की के साथ होता है वही राधा के साथ भी हुआ माता पिता की दबाम में आकर राधा को विभा करना पड़ा और विभा के बाद अपना जीवन संतान घरकरस्ती के नाम करना पड़ा लेकिन दिल की किसी कोने में अब भी कृष्ण मौझूद थे दिन बीते गए वर्ष बीत गए और समय आगया था कि अब राधा काफी व्रत हो गई थी और फिर एक राध भी चुपके से घर से निकल गई और खूमते खूमते कृष्णी की दुवारिका नगरी जाब पहुंची वहाँ पॉस्ते उन्होंने कृष्ण से मिलने के लिए ने वितन किया लेकिन पहली बार उन्हें मौका राप तब हुआ जब कृष्णी काफी लोगों के बीच घरे हुए खड़े थे राधा को देखते ही कृष्णी की खुशी का ठिकाड़ा नहीं रहा लेकिन तब भी दोनों में कोई वारताराब नहीं हुई क्योंकि अभी भी उन्हें अलफाजों की आवे शक्ता नहीं थी कहते हैं कि राधा कौन थी यह दुआरिका नगरी में कोई नहीं जाता था राधा की अनुरूत पर किष्णी उन्हें महल में एक दिविका के रूप में न्युक्त कर दिया वे दिन पर महल में रहती, महल से संबन्दित कारियों को देखती और जब भी मौका मिलता दूर खड़े होकर कृष्ण के दर्शन का ले थी लेकिन फिर भी ना जाने क्यों राधा में धीरे धीरे एक भैपैदा हो रहा था जो बीटते समय के साथ बढ़ता जला गया और उन्हें फिर से कृष्ण से दूर जाने का डर सता आ था, उनकी भावनाएं उन्हें क्रिश्ण के पास नहीं रहने दी थी साती बढ़ती उम्र भी अब उन्हें क्रिश्ण से दूर ले जा रही थी और आखिर एक शाम महल से भी चुप किसे निकल गई, उन्हा जाने किस ओर चलती, वह नहीं जानती थी कि वह कहां जा रही है, आगे मार को पर क्या मिलेगा, बस चलती जा रही थी, परन्तु कृष्ण तो भगवान है, फिस सब जानते थी, इसलिए अपने अंतरमन में भी जा कि राथा कहां जा रही है, फिर वह समय आखिया, जब राथा को कृष्ण की आवश्यक्ता पड़ी, वह अकीली थी, बस किसी तरह कृष्ण को देखना जाती थी, और जैसे ही यह तमन्ना उनके मन में आई, कृष्ण उनके सामने प्रकट हो गए, कृष्ण को अपने सामने देखर राथा खुश हो गई, परंत दूसरी ओर वह समय निकाटा गया था, जब राथा अपने प्राण त्याक कर दुनिया को अलविता गयना चाहती थी, कृष्ण ने राथा से पेश्ण किया, कहा कि वह उनसे कुछ मागे, लेकिन राथा ने मना कर दिया, कृष्ण फिर स जैसे ही उनके कानों में कई, राथा ने अपनी आखे बंद कर ली, और थीरे थीरे राथा ने अपना शरीर ध्याक दिया, और दुनिया से चली गई, उनकी जादे ही कृष्ण ने राथा को अपनी गोध मिले लिया, और राथा से चिपट कर रोहने लगे, उनकी आँखों स जैसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे, और उसी दिन से कृष्ण बासुरी को कभी नहीं मजाया, तो ये थी राथा और कृष्ण के जीवन की कहानी, अगर आपको पसंद आई है तो इससे लाइक करें, शेयर करें, कॉमेंट करें